अगर आप वेट कर रहे हैं एक ऐसे Electric Scooter का जिसमें पूरी फैमिली एक साथ बैठकर जा सके, तो आज का ये video आपके लिए ही होने वाला है, जहां देश की लीडिंग इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कंपनियों में शामिल बेंगलुरु की Ather Energy अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाने की तैयारी में लगी हुई है और कंपनी अपने पोर्टफोलियो में नया फैमिली Electric Scooter ऐड करने जा रही है। और जहां तक खबरों की माने तो कंपनी इस आने वाले ई स्कूटर का नाम Rizta रख सकती है। वहीं कंपनी ने चोरी छिपे इसकी टेस्टिंग भी रोडों पर करना स्टार्ट कर दी है, जहां इस स्कूटर को टेस्टिंग के दौरान रोडों पर देखा गया है। हालांकि टेस्ट म्यूल में छिपे होने के बाद भी इसके कई Features का खुलासा हो गया है, जहां ये मौजूदा ather450x lineup की तुलना में आकार में बड़ा नजर आ रहा है। यहां पर आपको बता दूं कि इसे बेंगलुरु की सड़कों पर ही टेस्टिंग के दौरान देखा गया है। चलिए अब जान लेते हैं थोड़ा और डिटेल में इस टेस्टिंग के दौरान स्पॉट हुए Electric Scooter के बारे में। तो Ather Rizta की टेस्टिंग के दौरान इस पर दो लोग बैठे हुए थे और इस ई स्कूटर में बड़ा फ्लोर बोर्ड एरिया दिखाई दे रहा है और इस पर कुछ सामान रखा हुआ होने के बावजूद भी इसके फ्लोर बोर्ड पर कुछ स्पेस नजर आ रहा है। वहीं इस Electric Scooter में एक लंबी सीट दी गई है और लंबी सीट के साथ ही सामान रखने के लिए भी इसमें काफी जगह दी गई है। हालांकि टू व्हीलर का डिजाइन ओल्ड स्कूटर से मिलता दिख रहा है और लॉन्च होने के बाद भारतीय बाजार में इसका मुकाबला टीवीएस आई क्यूब और बजाज चेतक जैसे Electric Scooter से होगा। बात करूं इसमें मिलने वाले Features की, तो Ather Rizta में एक horizontal headlight, tail lamp, full LED lighting, fully digital screen, riding modes, smartphone connectivity और फास्ट चार्जिंग जैसी सुविधाएं मिलेंगी। इसके अलावा इसके रियर में ग्रैब रेल के साथ 12 इंच के फ्रंट और रियर व्हील मिलेंगे और इस ई स्कूटर के टेस्टिंग के तरीके से ये साफ पता चल रहा है कि ये काफी दमदार Electric Scooter होने जा रहा है। हालांकि कंपनी ने इसके ज्यादातर Features डेली यूज और फैमिली को ध्यान में रखकर ही इस स्कूटर में दिए हैं। हालांकि फिलहाल Range को लेकर कोई डिटेल सामने नहीं आई है, लेकिन खबरों की माने तो इस Electric Scooter में ग्राहकों को 150 किलोमीटर से ऊपर की Range मिल सकती है। इसके अलावा एथर अपने नए फैमिली Electric Scooter Rizta में ब्रेकिंग के लिए दोनों सिरों पर डिस्क ब्रेक के साथ सस्पेंशन के लिए आगे टेलीस्कोपिक फोर्क्स और पीछे मोनोशॉक यूनिट देगी। वहीं कंपनी स्कूटर में नया मोटर सेटअप और Battery Pack का इस्तेमाल कर सकती है, जहां ये हाल फिलहाल में मिलने वाले एथर के 450X स्कूटरों की तुलना में बेहतर और हाई Range वाला होगा। साथ ही इसकी Top Speed भी ज्यादा होगी। रही बात इसकी कीमत की, तो इस Electric Scooter की एक्स शोरूम कीमत एक लाख पच्चीस हजार रुपए से लेकर एक लाख पैंतालीस हजार रुपए के तकरीबन हो सकती है। हालांकि अभी तक इसकी Launch Date के बारे में कुछ भी ऑफिशियल बाहर नहीं आया है, लेकिन खबरों की माने तो कंपनी इसे।
जून 2024 तक लॉन्च कर सकती है। तो गाइज ये थी एथर की आने वाली Electric Scooter Rizta के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये video पसंद आया होगा और अगर video पसंद आया है तो video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good day.